ये तस्पीरे बता रही है हौंग कॉंग में कॉरोना वाइरस का खतरा किस कदर बढ़ गया है और इस खतरनाक संकर्मन से निपटने के लिए किस तरह की तैयारियां की जा रही है दुनिया के बाकी देशों की तरह हौंग कॉंग भी कुरोना की चपेट में है इन दिनों यहां वाइरस के नए मामलों में तेजी से इज़ाफा हो रहा है जिसको देखते हुए यहां के वर्ल्ड एक्स्पो सेंटर को कोविड अस्पताल के रूप में तबदील कर दिया गया है यहां एक हौल में 500 बेड मौचूद होंगे अभी एक्स्पो सेंटर के एक ही हौल को अस्पताल के रूप में तबदील किया गया है और दूसरे हॉल्स में भी ऐसे ही सेंकडो बेट्स लगाय जा रहे हैं ताकि मरीजों की संक्या बढ़ने पर किसी तहां की परिशानी नहों पहले हॉल में 18 से 60 साल के मरीजों का इलाज किया जाएगा यहां 24 घंटे डॉक्टरों की मौजूद्गी रहेगी ताकि किसी भी मरीज को किसी भी समय कोई समस्या हो तो उसका समाधान किया जा सके इसके अलावा इस अस्पताल में एक्ष्रे और बलड टेस्ट जैसी दूसरी सुगधाएं भी मौजूद रहेंगी एक्सपो सेंटर में तीन दिन की देखरे के बाद अगर किसी मरीज की हालत में सुधार नहीं होगा तो उसे अस्पताल में भीजा जाएगा हॉंग कॉंग में इन दिनों कोरोना का खत्रा बढ़ गया है यहां हर दिन सौ से जादा नए मरीजों की पहचान हो रही है जिसको देखते हुए एक्सपो सेंटर को कोविड अस्पताल के रूप में तबदील करने का फैसला किया गया है यहां 3400 से जादा मरीजों की अब तक पहचान हो चुकी है और अब तक 31 लोग जान गवा चुके हैं